सो हेलो एवरीवन, बात करते हैं आज suzlon Energy के बारे में। यहाँ पर आप देख रहे हैं इस स्टॉक में 2.70% के अराउंड गिरावट देखने को मिल रही है। सो आगे क्या करें इस स्टॉक में, क्या इसका सपोर्ट लेवल रेजिस्टेंस लेवल निकल कर आ रहा है, ये इस वीडियो में मैं आगे बताती हूँ आपको। बट आगे बढ़ने से पहले आप लोग हमारा whatsapp group ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर दिया था हमने इंडिगो पेंट्स का स्टॉक और आप देखेंगे इसके ऑल टारगेट डन हो चुके हैं। चलिए बात करते हैं हम यहाँ पे suzlon Energy के पहले रिटर्न्स चेक करते हैं, फिर चार्ट पर चलते हैं कि क्या सपोर्ट है क्या रेजिस्टेंस है। तो देखेंगे आप वन वीक में भी यहाँ पर गिरावट ही शो हो रही है, मार्केट में करेक्शन आ रहा है जिस कारण स्टॉक्स में भी गिरावट देखने को मिल रही है। और आप देखेंगे वन मंथ में जो इसके रिटर्न्स हैं यहाँ पर भी नेगेटिव रिटर्न्स ही शो हो रहे हैं। वन ईयर में वैसे सही रिटर्न्स दिए हैं इसने 84% आप देख रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। और थ्री ईयर में भी बहुत बढ़िया रिटर्न्स दिए हैं 922%। सो रिटर्न्स इसके लॉन्ग टर्म में अच्छे नज़र आ सकते हैं इन फ्यूचर भी। आप देखेंगे वैसे ऑल टाइम में 42% ऑलमोस्ट इसके नेगेटिव रिटर्न्स चल रहे हैं, बट इन फ्यूचर जैसे फंडामेंटल्स में इम्प्रूवमेंट नज़र आ रहा है तो इन फ्यूचर अच्छा प्रॉफिट जनरेट होता है, अच्छा कंपनी करती है तो डेफिनेटली इस स्टॉक में भी इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, इन फ्यूचर अच्छे रिटर्न ही दिला सकता है। यहाँ पर बात करूँ मैं अगर वन, अब यहाँ पे वन वीक टाइम फ्रेम में देखते हैं हम चार्ट पर, तो इसका जो सपोर्ट लेवल नज़र आ रहा है ये है सिक्सटी सिक्स रुपीज़ के अराउंड, 65.90 कह सकते हैं हम यहाँ पर, 65.90 रुपीज़ के अराउंड इसका एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। अभी करंटली इसका प्राइस चल रहा है sixty six point twenty two twenty six rupees के अराउंड। तो 65.90 इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और ये वीकली टाइम फ्रेम में है गाइस, ओके। तो फ्राइडे को अगर इसके डाउन क्लोजिंग होती है 65.90 तो तब यहाँ पर और गिरावट की पॉसिबिलिटी है, तब यहाँ पर ये आपको 60 एंड 56 57 रुपीज़ के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है। मतलब मिनिमम यहाँ पे वैसे तो 60 61 के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है एंड सेकंड सपोर्ट देन 57 के अराउंड नज़र आ रहा है। तो वेट कीजिए जिनके पास ये स्टॉक है। वैसे तो स्टॉक बढ़िया है फंडामेंटली, बट आजकल मार्केट में करेक्शन आ रहा है तो जिसके कारण काफ़ी स्टॉक्स उनमें गिरावट ही देखने को मिल रही है। अब बात करूं यहाँ पे इसके रेजिस्टेंस की तो 71.40 रुपीज़ के अराउंड इसकी रेजिस्टेंस है, 71.40 के अराउंड, ओके। और इसके अबाव ये आपको अगर 73.30 के अराउंड, इसके अबाव ये सेकंड रेजिस्टेंस है इसकी, अगर इसके अबाव क्लोजिंग देता है ऑन वीकली टाइम फ्रेम तब ये आपको 80 रुपीज़ के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है। सो वेट कीजिए इस स्टॉक में, अगर आपके पास ये स्टॉक है और फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं सो अपने रिस्क में लीजिएगा, ये कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, ये video only for education purpose से है। तो thanks for watching this video.